अमृतपाल की पत्नी किरणदीप कौर के खिलाफ देश भर में अभी कोई भी एफआईआर दर्ज नहीं है। उसके खिलाफ जांच एजेंसियों को पुख्ता सबूत भी नहीं मिले हैं। हालांकि अमृतपाल की पत्नी को उसी कानूनी प्रक्रिया के तहत रोका गया है, जिसके तहत फरार आरोपियों के परिवार और उसके जानने वालों से पूछताछ की जाती है।
वारिस पंजाब दे चीफ अमृतपाल सिंह की पत्नी किरणदीप को अमृतसर एयरपोर्ट पर रोक लिया गया, लेकिन अमृतपाल सिंह की ओर से कोई जानकारी नहीं मिली। किरणदीप अमृतसर एयरपोर्ट से लंदन जा रही थी। घंटों की पूछताछ के बाद किरणदीप को रिहा कर दिया गया, लेकिन उन्हें भारत नहीं छोड़ने का आदेश दिया गया है। किरणदीप ने इमिग्रेशन अधिकारियों को बताया था कि वह अपने माता-पिता से मिलने यूके जा रहा है, लेकिन सरकार को शक था कि अमृतपाल सिंह नेपाल के रास्ते यूके पहुंचा है। पुलिस को डर था कि किरणदीप के उसके पास जाने के बाद दोनों वहीं जाकर सेटल हो जाएंगे। सवाल यह है कि किरणदीप को कब तक रोका जा सकता है। किरणदीप एनआरआई हैं। उस पर ब्रिटेन में खब्बर खालसा से संबंध रखने और उससे धन प्राप्त करने का आरोप है, लेकिन भारत में उसके खिलाफ कोई मामला दर्ज नहीं किया गया है। उसका पति खालिस्तानी समर्थक अमृतपाल सिंह 18 मार्च से फरार है। उसके खिलाफ एनएसए उसके खिलाफ एनएसए के तहत मामला दर्ज किया गया है। Bureau report.
BJP के लिंगायत नेताओं ने बुधवार शाम कर्नाटक के पूर्व मुख्यमंत्री येदियुरप्पा के आवास पर एक बैठक की। इस बैठक में कांग्रेस का मुकाबला करने को सुझाव दिए गए। कांग्रेस के आरोपों के बीच बीजेपी चलाएगी लिंगायत मुख्यमंत्री कैंपेन। क्या है इसके मायने, देखते हैं इस रिपोर्ट में।
बीजेपी के लिंगायत नेताओं ने कर्नाटक के पूर्व मुख्यमंत्री येदियुरप्पा के आवास पर एक बैठक की। इस बैठक में कांग्रेस का मुकाबला करने को सुझाव दिए गए। बीजेपी के लिंगायत नेताओं ने सत्तारूढ़ पार्टी को लिंगायत विरोधी करार देने के कांग्रेस के दावे का जवाब देने के लिए चुनावी राज्य कर्नाटक में लिंगायत मुख्यमंत्री अभियान शुरू करने की वकालत की है। राजनीतिक रूप से प्रभावशाली लिंगायत समुदाय राज्य की आबादी का लगभग 17% है। इस समुदाय के ज्यादातर लोग राज्य के उत्तरी हिस्सों में हैं। बीजेपी इन्हें अपने मजबूत समर्थक वर्ग के तौर पर देखती है। इस बैठक में कांग्रेस का मुकाबला करने के लिए एक सुझाव दिया गया कि पार्टी को लिंगायत समुदाय के नेता को अगले मुख्यमंत्री के रूप में पेश करना चाहिए और मजबूती से यह अभियान चलाना चाहिए। ऐसे में उसके सत्ता में आने की स्थिति में अगला मुख्यमंत्री लिंगायत समुदाय का ही होगा। इस बात की मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई ने पत्रकारों के सवाल का जवाब देते हुए पुष्टि की है। उनके मुताबिक बैठक में कुछ मुद्दों पर कांग्रेस की फैलाई जा रही भ्रामक सूचनाओं का दृढ़ता से मुकाबला करने का निर्णय लिया गया। Bureau report जी।
कर्नाटक में आगामी विधानसभा चुनाव से पहले सियासी माहौल गरमाया हुआ है। राजनीतिक पार्टियों के नेताओं का दूसरे दलों में आना जाना लगा हुआ है। त्रिकोणीय मुकाबले के बीच सभी पार्टियां कर्नाटक की सत्ता में काबिज होने के लिए जी तोड़ मेहनत कर रही है। यह माहौल के बीच कर्नाटक प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष डीके शिवकुमार ने बड़ा दावा किया। क्या है यह दावा, किसमें कितना है दम, देखते हैं अंदर की बात में।
कर्नाटक में आगामी विधानसभा चुनाव से पहले सियासी माहौल गरमाया हुआ है। कर्नाटक प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष डीके शिवकुमार ने दावा किया है कि बीजेपी के बोम्मई सरकार के पाँच छह और मंत्री कांग्रेस में शामिल होना चाहते हैं, लेकिन हमारे पास और लोगों के लिए जगह नहीं है। इसके अलावा बीजेपी के 12 विधायक कांग्रेस में शामिल होना चाहते हैं, लेकिन हमने पहले ही उनके निर्वाचन क्षेत्रों में अपने उम्मीदवारों की घोषणा कर दी है, इसलिए हमने उन्हें स्पष्ट रूप से मना कर दिया है। ज्यादातर मामलों में सर्वे कहता है हमारे उम्मीदवार उन्हें हराएंगे, इसलिए हमने उन्हें अपनी पार्टी में नहीं लिया है। डीके शिवकुमार ने दावा किया है कि ज्यादातर भाजपा नेता स्वीकार करते हैं कि भाजपा कर्नाटक में सत्ता में वापस नहीं आएगी। अधिकांश भाजपा नेता शिवकुमार की बातों का समर्थन करते हैं। उनका कहना है कि बीजेपी उम्मीदवार की सूची के चयन में देरी से पता चलता है कि बीजेपी में सब कुछ ठीक नहीं है। कांग्रेस के पक्ष में स्थिति को देखते हुए बीजेपी के लिए जीतना मुश्किल है। Bureau report.
सुप्रीमो शरद पवार से चर्चित उद्योगपति गौतम अडानी की मुलाकात हुई है। दोनों के बीच दो घंटे तक चली मीटिंग की कोई जानकारी तो नहीं मिली, लेकिन इस मुलाकात के बाद कयासों का दौर शुरू हो गया है, जिससे विपक्षी एकता के साथ कई सवाल उठ रहे हैं। क्या एनसीपी और बीजेपी का होगा गठबंधन? देखते हैं रिपोर्ट अंदर की बात में।
महाराष्ट्र में एनसीपी और बीजेपी के हाथ मिलाने की अटकलों के बीच गौतम अडानी की शरद पवार से मुलाकात के बाद बीजेपी एनसीपी गठबंधन की संभावना पर चर्चा की जा रही है। अडानी मुंबई में पवार के आवास पर पहुंचे और दोनों के बीच करीब दो घंटे तक बंद कमरे में बातचीत हुई। सुबह शुरू हुई बैठक दोपहर 12 बजे तक चली। बैठक के बाद अडानी या पवार की ओर से कोई बयान नहीं आने से अटकलें तेज है। हाल ही में शरद पवार ने कहा था कि राजनीतिक लाभों के लिए मुकेश अंबानी और गौतम अडानी जैसे उद्योगपतियों पर हमला करना सही नहीं है। जहां विपक्षी अडानी हिंडनबर्ग मामले की जांच के लिए संयुक्त संसदीय समिति से जांच की मांग कर रहा है, वहीं शरद पवार ने जेसीपी मांग को झूठा करार दिया। विश्लेषकों का मानना है कि शरद पवार ने अडानी पक्ष को लेकर बीजेपी से गठबंधन किया है। दोनों के बीच लोकसभा चुनाव से पहले गठबंधन हो सकता है।